आजमगढ़ सीट पर हुए उपचुनाव में बीएसपी उम्मीदवार के बेहतर प्रदर्शन से मायावती की जमीन मजबूत होती नजर आ रही है। वहीं बीएसपी ने साल 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव की तैयारियां भी तेज कर दी। इस बीच मायावती ने आज राष्ट्रीय और प्रदेश कमेटी की अहम बैठक बुलाई। मायावती विधानसभा चुनाव में मिली करारी हार के बाद लखनऊ में ही रहकर लगातार संगठन विस्तार और इसके कामकाज की समीक्षा कर रही हैं। विधानसभा चुनाव में सही काम न करने वालों को पार्टी से बाहर का रास्ता दिखाया जा रहा है या फिर उन्हें हाशिए पर डाला जा रहा है। बताया जा रहा है कि अभी कुछ और बड़े लोगों को बाहर का रास्ता दिखाया जा सकता है। सूत्रों का कहना है कि बैठक में जिम्मेदारों के कामकाज की समीक्षा की जाएगी और राष्ट्रीय और प्रदेश कोऑर्डिनेटरों से प्रगति रिपोर्ट ली जाएगी। इसके आधार पर आगे का फैसला लिया जाएगा। प्रदेश कोऑर्डिनेटरों के साथ मुख्य मंडल प्रभारियों को इसमें बुलाया गया है। मायावती मौजूदा समय में काडर के नेताओं को और अधिक महत्व दे रही है। इसके अलावा मुस्लिम समुदाय के नेताओं को अहम जिम्मेदारियां सौंपी जा रही है। बैठक में नवंबर में होने वाले निकाय चुनाव और मिशन 2024 की रणनीति पर चर्चा होगी। माना जा रहा है कि मायावती का फोकस इस वक्त केवल साल 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव पर है, इसीलिए वो लगातार मंथन कर पार्टी को मजबूत करने की कोशिश कर रही हैं।